हाय गाइस, मैं हूं आपका होस्ट इशफाक और आप देख रहे हो आपकी अपनी YouTube channel JK job update. तो चलिए मैं आपको आज की जॉब अपडेट प्रोवाइड करता हूं। Jkssb ने कर दिया है धमाका। Jkssb ने 2021 की दूसरी Job Notification आउट की है। अगर हम बात करें टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की, तो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज जो Jkssb ने इस नोटिफिकेशन में आउट की है वो है 2311। जी हाँ गाइस, 2311 वैकेंसीज को Jkssb ने आउट किया है। अगर हम बात करें क्वालिफिकेशन की, तो मैं अभी इस नोटिफिकेशन को चेकआउट कर रहा था। कुछ वैकेंसीज के लिए सिंपल 8th पास इन्होंने क्वालिफिकेशन रखी है। अगर आप 8th पास हो, 10th पास हो, 12th पास हो, ग्रेजुएट हो, तो कहीं नहीं जाइए, ये वीडियो आपके लिए है। ऑल्सो अगर आपने 10th पास किया है, साथ ही में आपने नर्सिंग का कोई भी कोर्स किया होगा लाइक FMPHW, MMPHW या GNM, कोई भी और अगर आपके पास नर्सिंग का कोर्स होगा तो आपके लिए भी बहुत सारी वैकेंसीज है। ऑल्सो पटवारी की वैकेंसीज भी Jkssb ने आउट की है। तो चलिए इस वीडियो में इन डिटेल में हम जान लेते हैं कौन सी वैकेंसीज आई है, कैसे आपको अप्लाई करना है, स्टार्टिंग डेट क्या है, लास्ट डेट क्या है, एज, क्वालिफिकेशन, हर एक चीज़ को हम डीपली से डिस्कस करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहूँगा, अगर आप में से कोई first time JK job updates YouTube channel पर विजिट कर रहा है तो डेली जॉब अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना। फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो वैकेंसीज Jkssb ने आउट किया है, इसमें आपको district, division and UT cadre की वैकेंसीज देखने को मिलेंगी। अब अगर हम बात करें किस डिपार्टमेंट में कितनी वैकेंसीज इन्होंने आउट की है, फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे जीएडी मेंशन है। जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट में इन्होंने 52 वैकेंसीज आउट की है। उसके बाद रेवेन्यू डिपार्टमेंट में इन्होंने 528 वैकेंसीज को आउट किया है। इसी में आपको पटवारी की वैकेंसीज भी देखने को मिलेंगी। जो पटवारी की वैकेंसीज है वो इन्होंने डिस्ट्रिक्ट वाइज निकाली है, हर एक डिस्ट्रिक्ट के लिए अलग अलग से इन्होंने वैकेंसीज को डिवाइड किया है। उसके बाद अगर हम बात करें health and medical education department की, इसमें इन्होंने 1444 वैकेंसीज को आउट किया है, जो कि बहुत है। तो आगे और भी बहुत सारी वैकेंसीज आने वाली है। उसके बाद अगर हम बात करें कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट की, तो 256 वैकेंसीज इन्होंने आउट की है। फ्लोरिकल्चर में 4, उसके बाद department of law justice and parliamentary affairs में 21, उसके बाद डिपार्टमेंट ऑफ स्किल डेवलपमेंट में 6 वैकेंसीज को इन्होंने आउट किया है। यही टोटल बन जाती है 2311 वैकेंसीज जो फ्रेश Jkssb ने आउट की है। नाउ अगर हम नीचे आए तो यहाँ पे Jkssb ने मेंशन किया है starting date and last date के बारे में, जो कि आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है। आप अपना फॉर्म ऑनलाइन सबमिट कर सकते हो Jkssb के ऑफिशियल वेब पोर्टल से। आप अपना जो फॉर्म है वो आप सबमिट कर सकते हो 12 अप्रैल 2021 से लेकर 12 मई 2021 तक। यह है starting date and last date, 12-12 यानी कि एक महीने का टाइम आपको मिलेगा फॉर्म सबमिट करने के लिए। उसके बाद अगर हम नीचे आए तो मजीद यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है कि कैंडिडेट डोमिसाइल होना चाहिए union territory of Jammu and Kashmir का, वो आपको पता ही है। यहाँ पे अगर हम बात करें एज की, तो अपर एज लिमिट इन सभी वैकेंसीज को के लिए जो Jkssb ने मेंशन किया है वो है ओएम के लिए अपर एज लिमिट इन्होंने 40 इयर्स मेंशन किया है, एससी के लिए 43, एसटी के लिए 43, आरबीए के लिए 43, एलसी एंड आईबी के लिए 43 अपर एज लिमिट इन्होंने मेंशन किया है। उसके बाद अगर हम बात करें ईडब्ल्यूएस के लिए 43, पीएसपी के लिए 43, एससी के लिए 43, पीसीपी पर्सन जो है उनके लिए 42। उसके बाद अगर हम बात करें एक्स सर्विसमैन के लिए इन्होंने अपर एज लिमिट 48 मेंशन किया है। देन उसके बाद जो ऑलरेडी से इन गवर्नमेंट सर्विस होंगे या कंट्रेक्चुअल एम्प्लॉयज़ होंगे उनके लिए अपर एज लिमिट 40 इन्होंने मेंशन किया है। उसके बाद अगर हम नीचे आए तो मजीद यहाँ पे Jkssb ने क्या मेंशन किया है वो हम जान लेते हैं। इंपॉर्टेंट क्या है इस नोटिफिकेशन में, हाँ एप्लीकेशन फ़ी, जिस दिन आप अपना फॉर्म सबमिट करोगे उस टाइम पे आपको फ़ी पे करना होगा थ्री हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का, जो कि आप net banking, debit card, credit card के थ्रू कर सकते हो। एंड फॉर्म आप कहाँ से सबमिट करोगे इसके लिए Jkssb ने यूआरएल भी इस नोटिफिकेशन में मेंशन किया हुआ है। ये इनका ऑफिशियल वेब यूआरएल है जो कि है W W dot S S B J K dot O R G dot in. इसी वेब यूआरएल पे आपको लिंक मिलेगी, ट्वेल्व अप्रैल ऑनवर्ड से आप अप्लाई कर सकते हो इसी वेबसाइट से। उसके बाद अगर हम नीचे आए तो यहाँ पे Jkssb ने एग्ज़ाम के बारे में मेंशन किया है कि कैसे आपका एग्ज़ाम होगा। आपका जो एग्ज़ाम होगा इन सभी वैकेंसीज के लिए वो होगा ऑब्जेक्टिव टाइप मल्टीपल चॉइस, ठीक है, ये आप याद रखना। आल्सो 0.25% की नेगेटिव मार्किंग होगी ईच रॉन्ग आंसर की, ये भी आप याद रखना। उसके बाद अगर हम बात करें सिलेबस की तो मुझे पता है कैंडिडेट्स नीचे कमेंट करेंगे सिलेबस कब आएगा, क्या निकलेगा या निकला है। तो सिलेबस के लिए Jkssb ने यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया है सिलेबस के बारे में। इन्होंने कहा है कि उस सिलेबस जो है उसके लिए हम सेपरेटली नोटिफिकेशन इशू करेंगे, यानी सिलेबस भी वेरी सून आने वाला है, वो अलग से Jkssb वेरी सून निकालेगा। तो जैसे ही सिलेबस आएगा उस दिन भी आपको मैं फर्स्ट ऑफ ऑल अपडेट कर दूंगा। आपको क्या करना होगा, आपको चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखना है। बेल आइकन अगर आप प्रेस करके रखोगे उससे क्या होगा, आपसे कोई भी अपडेट मिस नहीं होगी। उसके बाद अगर हम नीचे आए तो यहाँ पे Jkssb ने मेंशन किया है कि कैसे आप अपना जो फॉर्म है वो सबमिट करोगे। जब आप वेब पोर्टल पे आओगे इनके आपको रजिस्टर वहाँ पे करना होगा, first of all account create, उसके बाद अपनी डिटेल्स फिल करनी होगी लॉगिन करके। तो ये सब मैं आपको उस दिन बताऊँगा जब ऑनलाइन लिंक एक्टिव होगी, उस दिन मैं आपको सिखाऊंगा कैसे आप अपने स्मार्टफोन से अपना फॉर्म सबमिट करोगे। जो फी आपको पे करना है वो आपको करना है थ्री हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़। अगर आप बाहर जाओगे ना करने, ठीक है, तो आपसे एक्स्ट्रा टू हंड्रेड चार्ज लेंगे। तो डोंट वरी, मैं आपको इजी वे में सिखाऊंगा कैसे आप अपने स्मार्टफोन से वो भी करेक्टली ओनली थ्री हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ में अपना फॉर्म सबमिट करोगे। तो उस दिन पे जैसे ही लिंक एक्टिव होगी उस दिन मैं आपको सिखाऊंगा। ये इसी के बारे में इन्होंने यहाँ पे मेंशन किया है, जब आप फॉर्म फिल करोगे तो फोटोग्राफ का साइज़ क्या होना चाहिए वगैरह वगैरह। तो ये अभी आपको जानना ज़रूरी नहीं है, ये मैं आपको उसी दिन बताऊँगा जिस दिन लिंक एक्टिव होगी। अब हम सीधा नीचे आते हैं एंड यहाँ पे हम वैकेंसीज को कर लेते हैं डिस्कस।
तो ये है कैटेगरी वाइज वैकेंसीज आपको देखने को मिलेंगी। इसमें बहुत लंबी नोटिफिकेशन है, मैं आपको बताऊंगा आपको करना क्या है। फर्स्ट ऑफ ऑल इन्होंने health and medical education department को मेंशन किया है जीएमसी जम्मू के लिए। इन्होंने आर्टिस्ट की वैकेंसी निकाली है। इसमें जो सैलरी कैंडिडेट्स को मिलेगी वो मिलेगी three thirty five thousand eight hundred to one lakh thirteen thousand two hundred, ठीक है। तो इसके लिए जो क्वालिफिकेशन होनी चाहिए सिंपली 10+2 होना चाहिए कैंडिडेट, साथ ही में डिप्लोमा या डिग्री होनी चाहिए फाइन आर्ट्स में कैंडिडेट्स के पास, एंड इसके लिए खाली रिटन एग्जाम होगा। इसी तरह से accordingly GMC Jammu, GMC Jammu, GMC Jammu के लिए वेरियस वैकेंसीज इन्होंने आउट की है। कुछ के लिए 12th पास, कुछ के लिए ग्रेजुएशन। यहाँ पे साइड में आपको क्वालिफिकेशन मिलेगी, यहीं पे आपको सैलरी भी देखने को मिलेगी। तो आपको क्या करना है, आपको इसी नोटिफिकेशन में नीचे आना है। पहले आपको health and medical education department मिलेगा, उसके बाद अगर हम नीचे आए यहाँ पे आप देख सकते हो जीएमसी जम्मू के लिए ही इन्होंने बार्बर की वैकेंसीज निकाली है, जूनियर प्लम्बर की 10 वैकेंसीज आई है, मैट्रिक पास होना चाहिए कैंडिडेट, 12th पास होना चाहिए। तो बहुत सारी वैकेंसीज इन्होंने आउट की है। उसके बाद जीएमसी श्रीनगर के लिए बहुत सारी वैकेंसीज आई है, यहाँ पे आप देख सकते हो आर्टिस्ट की आई है। उसके बाद अगर हम नीचे आए लैब टेक्नीशियन की आई है, रेडियोथेरेपी, इसी तरह से बहुत सारी वैकेंसीज यहाँ पे मेंशन की है Jkssb ने, जो कि इन्होंने निकाली है। आपको क्या करना है, आपको देखना है आप किस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हो। यहाँ पे आप वैकेंसी का नाम देखोगे, सैलरी भी आपको साथ में ही मिलेगी। उसके बाद यहाँ से आप देख सकते हो कितनी वैकेंसीज आई है, क्वालिफिकेशन क्या है, ये आप यहीं से चेक कर सकते हो। तो लंबी नोटिफिकेशन है, अगर मैं डिस्कस करने लग जाऊं तो वीडियो ज़्यादा लंबा होगा, इसीलिए मैं आपको प्रोसेस बता रहा हूं आपको कैसे चेक करना है। अभी health and medical education department ही चल रहा है, तो आगे आपको इसमें पटवारी, Junior Assistant, ठीक है, वो सभी वैकेंसीज यहाँ पे आप देख सकते हो। Junior Assistant की वैकेंसीज इन्होंने निकाली है यूटी वाइज 35 वैकेंसीज। इसके लिए जो कैंडिडेट्स ग्रेजुएट होंगे, साथ ही में 6 मंथ्स का डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए कंप्यूटर का, एंड 35 वर्ड्स आपकी जो टाइपिंग स्पीड है वो होनी चाहिए। अगर ये सब आपके पास है तो आप Junior Assistant के लिए एलिजिबल हो। उसके बाद अगर हम नीचे आए, जूनियर स्टेनोग्राफर की वैकेंसीज इन्होंने 17 टोटल आउट की है। अकॉर्डिंगली अगर हम नीचे आए तो बहुत सारी वैकेंसीज है, ड्राइवर की है, driver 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 district wise driver. उसके बाद FMPHW की वैकेंसीज इन्होंने health and medical education department में ही निकाली है, बहुत सारी, ये भी डिस्ट्रिक्ट वाइज इन्होंने FMPHW की वैकेंसीज निकाली है। उसके बाद अगर हम नीचे आए तो जूनियर इंस्पेक्टर की वैकेंसीज इन्होंने निकाली है। इसके लिए सिंपल आपके पास अगर आप 10th पास हो तो आप बिल्कुल इसी बेस पे अप्लाई कर सकते हो।
इसी तरह से अकॉर्डिंगली अगर हम नीचे आए तो डिस्ट्रिक्ट वाइज फिर से इन्होंने वैकेंसीज़ को यहाँ पे मेंशन किया है। Health and medical education department ही अभी चल रहा है। बहुत लंबी नोटिफिकेशन है, 157 पेजेस की है ये। तो यहाँ पे मैं थोड़ा जल्दी नीचे आता हूँ। ये डिस्ट्रिक्ट वाइज यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया हुआ, इसीलिए ये इतनी लंबी है। Health and medical education department ही अभी चल रहा है। देखा कितनी सारी वैकेंसी यहाँ पे आप देख सकते हो। रेवेन्यू डिपार्टमेंट देख लीजिए, Junior Assistant की वैकेंसीज है, ग्रेजुएट होना चाहिए कैंडिडेट। उसके बाद फिर से Junior Assistant की 9 वैकेंसीज इन्होंने आउट की है। तो अकॉर्डिंगली आप चेकआउट यहाँ से करोगे। ड्राइवर की है, उसके बाद ड्राइवर, Junior Assistant, फिर से जूनियर स्किल स्टेनोग्राफर, इस, उसके बाद ड्राइवर फिर से, तो बहुत सारी वैकेंसीज इन्होंने आउट की है। तो ये जो नोटिफिकेशन है इसकी लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप इसे डाउनलोड करके चेकआउट कर सकते हो। ये बहुत लंबी नोटिफिकेशन है, तो आप अकॉर्डिंगली देख सकते हो आप किस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हो। उसके बाद अकॉर्डिंगली आप उस दिन उसी वैकेंसी के लिए अपना फॉर्म फिल करोगे। बहुत सारी वैकेंसीज है यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट वाइज इन्होंने निकाली हुई है। तो नोटिफिकेशन की लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप ईजिली से डाउनलोड इसे कर सकते हो। ओके, थैंक्स, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। मज़ीद अगर आपका कोई भी क्वेश्चन होगा इस नोटिफिकेशन के रिगार्डिंग, कोई भी इन्फो आपको चाहिए तो आप नीचे कमेंट कर सकते हो।